हे गाइस तो कैसे हैं आप सब? Welcome back to Twin Turbo. तो महिंद्रा की एसयूवीज किसको नहीं पसंद? बहुत ज़्यादा बेहतरीन लुक्स और बढ़िया फीचर्स के साथ में हमें महिंद्रा की कार्स देखने के लिए मिलती हैं। साथ ही में आज की वीडियो में मैं आप सबको महिंद्रा XUV200 के बारे में बताने वाला हूँ। कब तक ये लॉन्च होगी, किस प्राइस पॉइंट पे आएगी, कैसे लुक्स, फीचर्स और इंजन स्पेसिफिकेशंस इसके अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगे, सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो गाइज वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। सबसे पहले XUV200 के एक्सटीरियर डिज़ाइन, डायमेंशंस और प्लेटफॉर्म के बारे में बात करें तो ये गाड़ी हमें बिल्कुल नए ग्लोबल W601 platform के ऊपर बेस देखने के लिए मिलेगी। ये वही प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर बेस हमें XUV700 देखने के लिए मिलती है। इस गाड़ी की लेंथ हमें 3850 mm, विड्थ 1750 mm और हाइट 1600 mm तक की दी जाएगी। वहीं इसकी ग्राउंड क्लियरेंस भी हमें 195 mm तक की देखने के लिए मिल जाएगी। इस गाड़ी का ओवरऑल एक्सटीरियर XUV700 से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहने वाला है। फ्रंट में हमें महिंद्रा के सिग्नेचर डिज़ाइन के DRLs, LED projector headlamps और फॉग लैम्प्स भी टॉप मॉडल तक एलईडी के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। फ्रंट में एडिशनली हमें फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी दिए जाएंगे। रियर के बारे में बात करें तो रियर में हमें split LED tail lamp cluster देखने के लिए मिलेगा पार्किंग लाइट्स के साथ में। मोस्ट एक्सपेक्टेड इस गाड़ी के अंदर हमें सीक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स दिए जाएंगे। एडिशनली रियर के अंदर हमें roof mount spoiler, roof mount stop lamp, reverse parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines, rear wiper with washer, defogger और रिफ्लेक्टर्स भी देखने के लिए मिलेंगे। वहीं बात करें साइड प्रोफाइल के बारे में तो इस गाड़ी के अंदर हमें आर सिक्सटीन इंचेस के dual tone precision cut alloy wheels देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही में इस गाड़ी के रूफ के ऊपर हमें रूफ रेल्स, शार्क फिन एंटेना और most expected first in segment electric sunroof देखने के लिए मिलेगा, जो कि एंटी पिंच और रेन सेंसिंग दोनों ही फीचर्स के साथ में आएगा। XUV200 देखने में छोटी XUV700 जैसी लगने वाली है। आगे बढ़ते हुए इस गाड़ी के पावर ट्रेन ऑप्शंस के बारे में बात करें कि इस गाड़ी के अंदर हमें कौन-कौन से इंजन ऑप्शंस दिए जाएंगे, साथ ही में उनकी स्पेसिफिकेशंस क्या रहेंगी। तो इस गाड़ी के अंदर हमें सबसे पहले 1.2 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन दिया जाएगा, जो कि हमें 82 bhp की पावर देगा और 115 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। दूसरा, इसके अंदर हमें देखने के लिए मिलेगा 1.2 लीटर 4 सिलेंडर डीजल इंजन, जो कि हमें 78 PS की पावर देगा और 190 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। तीसरा मोस्ट एक्सपेक्टेड इस गाड़ी के अंदर हमें सीएनजी देखने के लिए मिलेगी, जो कि हमें 1.2 litre 3 cylinder naturally aspirated petrol engine के साथ में पेयर करके प्रोवाइड करवाई जाएगी।
माइलेज के बारे में बात करें तो सीएनजी पे ये गाड़ी हमें 28 से लेके 30 किलोमीटर पर किलोग्राम की माइलेज निकाल के दे सकती है। इसके अंदर हमें ऑटो शट ऑफ वाल्व भी दिया जाएगा और सीएनजी की सारी इंडिकेशंस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर रहने वाली हैं। ट्रांसमिशन ऑप्शंस के बारे में बात करें तो इसमें हमें मैनुअल और एएमटी गियरबॉक्स दिया जाएगा। आगे बढ़ते हुए XUV200 के इंडिया के अंदर PRICE और LAUNCH DATE के बारे में बात करी जाए तो इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड एक्स शोरूम PRICE में 5 लाख से लेके 9 लाख तक का देखने के लिए मिलेगा। वहीं इसकी LAUNCH DATE हमें 2023 की स्टार्टिंग तक देखने के लिए मिल सकती है। कंपटीशन के बारे में बात करी जाए तो ये मिनी SUV इंडिया के अंदर डायरेक्ट कंपटीशन रखेगी Tata Punch, Citroen C3, Renault Kiger और निसान मैग्नाइट जैसी कॉम्पैक्ट SUV cars से। आगे बढ़ते हुए इस गाड़ी के इंटीरियर के लुक्स, फीचर्स और डिज़ाइन के बारे में बात करी जाए तो इसका इंटीरियर केबिन भी XUV700 से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहेगा। इसके अंदर हमें डुअल टोन कलर कॉम्बिनेशन दिया जाएगा। टॉप मॉडल तक अपॉल्स्ट्री लेदर के अंदर रहेगी। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील गाड़ी के अंदर आएगा टिल्ट एडजस्टमेंट्स के साथ में, जिसके ऊपर हमें महिंद्रा का नया twin peak logo, steering mounted controls और अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी दिया जाएगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में बात करें तो इस गाड़ी में हमें टॉप मॉडल तक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया जाएगा। साथ ही में गाड़ी के अंदर आने वाले जिप, जैप और जूम मोड के साथ इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में हमें अलग-अलग थीम्स भी दी जाएंगी। काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड और स्मूथ ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रहने वाला है। वहीं इंफोटेनमेंट के बारे में बात करें तो इस गाड़ी के अंदर हमें 9 इंचेस का एड्रेनॉक सिस्टम दिया जाएगा, जिसमें सभी तरह की कनेक्टिविटीज़ जैसे कि Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth और ऑक्सिलरी भी रहेगी। एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों ही वायरलेसली सपोर्टेड रहने वाले हैं। साथ ही में ये इंफोटेनमेंट काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और लैग फ्री होने के साथ साथ बेहतरीन रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। डुअल जोन एसी गाड़ी के अंदर रहने वाला है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स के साथ में और ग्लो बॉक्स भी हमें कूल्ड प्रोवाइड करवाया जाएगा। टॉप मॉडल तक minimal mood lighting, automatic headlamps, rain sensing wipers इस गाड़ी के अंदर आएंगे। ऑटो डिमिनिशिंग के साथ में आईआरवीएम और ओआरवीएम्स, ऑटोफोल्ड इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट्स और माउंटेड इंडिकेटर्स के साथ में हमें ऑफर किए जाएंगे। फ्रंट की दोनों सीट 6 वे एडजस्टेबल रहेंगी जो कि मैनुअल एडजस्टमेंट्स के साथ में आएंगी। ड्राइवर साइड हमें ऑल फोर पावर विंडोज और ओआरवीएम्स के कंट्रोल्स दिए जाएंगे। साथ ही में ये गाड़ी पूरी तरह से कीलेस रहेगी पुश बटन स्टार्ट स्टॉप के सपोर्ट के साथ में। ड्राइवर और को पैसेंजर के लिए हमें स्लाइडिंग आर्मरेस्ट, वायरलेस चार्जर और कप होल्डर्स दिए जाएंगे। मैनुअल हैंड ब्रेक गाड़ी के अंदर आएगा और गियरबॉक्स ऑप्शंस में जैसा कि मैंने आप सबको बताया मैनुअल और एएमटी गियरबॉक्स गाड़ी में रहने वाला है। रियर के बारे में बात करें तो रियर की सीट्स हमें 60-40 स्प्लिट रेशियो के अंदर देखने के लिए मिलेंगी और एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में आएंगी।
साथ ही में इनमें सेंटर में इंटीग्रेटेड आर्मरेस्ट हमें दिया जाएगा ट्विन कप होल्डर्स के साथ में। रियर के पैसेंजर्स के लिए सेपरेट एसी वेंट्स और यूएसबी चार्जिंग सॉकेट्स भी रहने वाले हैं। वहीं इस गाड़ी का बूट स्पेस भी हमें काफ़ी अच्छा खासा देखने के लिए मिलेगा। बूट के अंदर लगेज लैंप्स और सेम साइज़ का स्पेयर व्हील गाड़ी के अंदर आएगा। वहीं सीएनजी ऑप्शन में इस गाड़ी के बूट के अंदर सीएनजी सिलेंडर रखा जाएगा तो यहाँ पे हमें बूट स्पेस थोड़ा कम देखने के लिए मिल सकता है। इंटीरियर में रूफ के ऊपर हमें केबिन लाइटिंग, सनग्लास होल्डर्स और एक इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने के लिए मिलेगा, जो कि सेफ्टी नेट, एंटी पिंच और रेन सेंसिंग के साथ में आएगा। ओवरऑल इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और फीचर रिच रहेगा और कंफर्ट के मामले में भी उतना ही बढ़िया रहने वाला है। इस गाड़ी के अंदर आने वाले इंजन ऑप्शंस हमें कहीं पे भी पावर लैग फील नहीं होने देंगे। आगे बढ़ते हुए XUV200 की सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करी जाए तो हम सब जानते हैं आज के टाइम में महिंद्रा की सेफ्टी एकदम टॉप नॉच की आती है। इस गाड़ी की expected NCAP safety rating five star की ही रहेगी। टॉप मॉडल तक गाड़ी के अंदर हमें सिक्स एयर बैग्स, हर पैसेंजर के लिए three point seat belts, ISOFIX seat mounts, front disc brake और रियर ड्रम ब्रेक्स दिए जाएँगे। एडवांस फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें हमें front parking sensors, rear parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines और साथ ही में हीटेड ओ दिए जाएँगे, जिनमें किसी भी वेदर में ओ के ऊपर फॉग जमा नहीं होगा। A B S, E B D, E C S, traction control, hill start assist, hill hold assist, roll over mitigation, engine immobiliser और टी पी एम एस जैसे कई सारे बेहतरीन फीचर्स इस गाड़ी के अंदर हमें देखने के लिए मिल सकते हैं। X U V two hundred Indian market में एक काफ़ी ज़्यादा सुपर हिट प्रोडक्ट साबित हो सकता है। बाकी गाइज इस कॉम्पैक्ट एसयूवी के बारे में आप सबका क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोग चाहो मैं किसी पर्टिकुलर कार या फिर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope से वीडियो आप सबको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर ये वीडियो आप सबको पसंद आई तो एक लाइक कर देना और मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो के अंदर।